बिहार के विकास की चाभी जाने वाली है, उनका बिहार की धर्दी पर, कटिहार की धर्दी पर हार्दिक अभिनंदन और स्वागत करता हूँ और अधन्य नरेंद्र मोदीजी से आगरा करता हो, कि कटिहार की जंता को आप संभोधित करें अधन्य नरेंद्र मोदीजी। भारत माता की भारत माता की मन्च पर बिराजमान भारतीय जनता पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष बाइस्त्री मंगल जी इस तुनाओं में भारतीय जनता पार्टी के चनप्रियों वीद्वार और आपके सुखदुक के साथी सेंदी खेल कुमार चौजरी जी मन्च पर बिराजमान सभी आधनिय विधायक बंदो पार्टी के पदादिकारी और विशाल संग्या में पदारे हुए भारत के भागे मिदाता मेरे भाईयों और बहनों आपन लोग के नमश्कार अपने एर एते सिंग्या में आयल जी हमार दिल गद गद भेर मैं आज इस कभिहार की सभा में यहां की स्थानिय इकाई को एक विशेष अबिननन कर रहा चाहिए इतनी बड़ी मात्रा में महिलाओं की हादरी देख करके मुझे इतना आनंद हो रहा है मैं मुझे इस करके महिलाओं का स्वागत करता हूँ और इकाई को अबिननन करता हूँ आपने बाद अच्छा काम किया है हमने जनसभाएं बहुत देखी है लेकिन कभी भी डबल स्टोरी जनसभा नहीं देखी दो मंजिला जनसभा नहीं देखी आज कढ्यार में मुझे दो मंजिला जनसभा देखेने को मिल रही है एक सफा इस मैदान में चल रही है और दूसरी वह इबारत पे चल रही है वह आप पैसे कोई गीर तो नहीं जाएगा ना बाई जो बहनो कई चरणों में मतदान हो चुका है अपने यहां भी कुछ सीटों पर मतदान हो गया है अब तक जो मतदान हुआ है उससे मैं कह सकता हूं कि जिन जिन लोगों को मतदान करने का उसर मिला करीब 232 सीटों पर मतदान हो चुका है और मतदाताओं के रवये से मैं कह सकता हूं कि अब तक जितना मतदान हुआ है उन्होंने दिल्ली सरकार को साप करने का निकालने का काम पूरा कर दिया 232 वालों नहीं उनको बिदाई कर दिया है तो ये तो गए अम्मा बेटे की सरकार गई अम्मा बेटे की सरकार आपको बरबाद नहीं कर पाएंगे आपकी जिन्दगी खतम नहीं कर पाएंगे दो सो बत्तिस जिद्वालों ने काम कर दिया है बहुत हो गया अब विदाई लीजी हो गया भाई ये बेनों लेकिन अब जहां मतदान होना है उनका बड़ा महत्वपूर्ण काम है दो तो बत्तिस वालों ने इस सरकार को घर पेच दिया नई सरकार बनाने की नीव डाल दी लेकिन मजबूत सरकार बनाने का काम अब जिनको मतदान है उन्हें पुरा करना है और इसलिए भाई यो बेनों मैं आज फिर एक बार बिहार की धर्ति पर आया हूँ बिहार ने मुझे इतना प्यार दिया इतना प्यार दिया बाग बार आने का मन करता है और आप देखना आपका यही प्यार है जो चुनाव जीतने के बाद भी मुझे बार बार यहां ठीच के ले आएगा भाई यो बेनों मुझे विश्वास है मेरा और आपका यह रिस्ता मेरा और आपका यह प्यार का सबन अब बिहार के लिए मुझे कुछ नू कुछ करने के लिए हिम्मत देगा भाई यो बेनों मैं हमेशा मानता हूं कि भारत का विकास कुछ तुक्ड़ों में हो गया तो यह देश कभी महान नहीं बन साथ यह देश कभी शक्तिचानी नहीं हो सकता देश तभी शक्तिचानी होगा देश तभी महान होगा जब उस इतनुस्तान के सभी राज्य, सभी जिने, सभी गाओं यह जब मजबुत होंगे तब चाकर के देश मजबुत बनने वाला है गुज्राथ आगे बढ़ जाए और बिहार पिछे रह जाए तो मेरा भारत कभी आगे बढ़ नहीं सकता है और इसलिए गुज्राथ भी बढ़े बिहार उससे भी जादा बढ़े तो मेरा देश मजबुत होगा हिंदुस्तान का पस्चीमी छोर आर्थिक गतिविति करें और पुर्वी छोर इंतजार करें यह स्थिति मुझे बदलनी है मुझे कि हमारी भारत मां की पुर्वी भूजा है उडिसा हो बिहार हो आंद्र हो पस्चिम बंगाल हो आसाम हो नौतिस्ट हो पुर्वी उत्तर पदेश हो इनकी सबसे ज़्यादा विकास की जरुवत है कि यहां सबसे ज़्यादा रोजगार के अउस्सर पदा करने की जरुवत है और इसलिए भाईयों भारतिये जनता पार्टी ने अपनी गोशना पत्र में बिहार जैसे राज्यों पार पिशेश ध्यान देने का संक्रत किया है भाईयों भेनों ये दीरे दीरे बिहार की राजनिती से पड़े खुलने लग गये है पड़े के पीछे क्या खेल चल रहे है कौन किसके साथ है कौन किसके कड़दन में है कौन खुलकर के गड़दन करता है और कौन पर्दे के पीछे लट बंदन करता है यह सब अप्छुना हो गया भाई भेलो भीहार के सभी तलों में यह ताकत होनी चाहिए थे जंता के सामने उन्होंने सीना तायन करके जाना चाहिए था कि भाईजफा गडबंदन के सामने हमारा यह गडबंदन है लेकिन वह हिम्मत नहीं है और इसलिए पर्दे के पीछे अपने उम्मीद्वारों को कि बिठा देने की चाल चली जा रही है ताकि उनकी राजनितिक इरादेश ठीक निकले बिहार के अपने आपको बड़े महार पुलिटिकल पंडित मानने वाले लोग जनता की नवपे अपनी उंगली है इस हंकार में जीने वाले लोग वे सब कान खोल करके सुनने अब जनता आपको पहचान गई है अब जनता आपकी बातों में गुम्रा होने वाली नहीं है अब बिहार की जनता ने देश का भविष्य बनाने का फैसला किया है और इस बार देश का भविष्य बिहार बनाने वाला है भार्तिय जन्ता पार्टी को अपार्ट प्रेम मिल रहा है भार्तिय जन्ता पार्टी के गड़बनन को अद्बूत सबलता मिल रही है भायों बहुत कॉंग्रेस पार्टी हताश और निराश हो गई है का प्हली बार पूरा का पुरा था सभी पी को कि या रहती Marines आन दो इसमें आप जाएंगे की नहीं जाएंगे को इसके लें नीचे लिखा होता है iida.ı secondary ह wanna कि मैं आने वाले नहीं आने वाले यह बड़ी दुनिया में ऐसा चलता है बड़े पड़े लिखे लोगों कि है कुछ शादी बया हो तो लिखते हैं आरे स्वीपी आज हिंदुस्तान की राज लिती मैं भी यह आरे स्वीपी का खेल चल रहा है और कल अमेरिका के एक अगमार ने एक नया मोडल प्रस्तूत किया भाईया बताईए बिहार में आपके पास को ऐसी जादू गरी है कि जिसमें आपके जेब में एक लाख रुप्या हो और चार साल में तिन सु करूर हो जाए ऐसा को जादू है कि आपके पास ऐसा मोडल देखा है क्या देखिए मा बेटे की सरकार ने ऐसा मोडल दिया ऐसा मोडल दिया कि जिएम में एक लाख रुप्या है और चार साल में तिन सु करूर हो जाते है कि यह आरेस्वीपी मोडल है आरेस्वीपी और रहू एस सुनिया भी बढ़रा पी प्रियंका यहां रस्वीपी मोडल दाया है रहू जी आप गुजरात के मोडल की गाउं गाउं कुम के चर्चा कर रहे हो अब देश क्यों जानना है यह माँ बेटे का मोडल कौन सा है भाई बहनों अभी अभी जो किताब आई है एक किताब से पता चल गया है कि देश की सरकार बन मोहन सिंग जी नहीं चला रहे हैं यह माँ बेटे की सरकार है भाई बहनों यह माँ बेटे की सरकार आपका भागे नहीं बदल सकती है आपके जीवन को नहीं बदल सकती है मेरे नव जवान बित्रों मुझे बताइए आपके माबाप को जैसी जिन्द की जीनी पड़ी क्या आप जैसी जिन्द की जीना चाहते हो आपके माबाप को जो तकलिप पड़ी वो तकलिप आप जोनना चाहते हो आपको इन मुझीबतों में जीना है जिस मुझीबतों में आपको माबापको जीना पुरा आप बडलाव चाहते हैं अपना भाग के बडलाव चाहते हो तो भाईयो बेनो ये माँ बेटे के मोडल से मुक्ति ले लीजिए इनके लिए गरीब एक पुरीजम का डेस्टिनेशन है जैसे आप ताजमाल देखने लिए जाते हैं ना तो कितना मन करता है चलो ताजमाल देखा नहीं है कि इस थ्फरी शीन देखा नहीं देखेंगाão की में ज़े ताम महल गया था यहांट निकाले करतेंगा जो औरर यह गरीबी देखने के लिए फुर् coupon करतें ऑब गरीब केखर जाते ताम था यह मनमें सब्सक्राइब गरीब होता किया है एक उनकाता कैसे है टाल कि बाटा क्या है गरीब का पयार दोह पंगल नहीं होते हैं करीब को बता यह करीब का पैठी होता रीव करें एक नहीं होती है इन्हों ने करीबी कभी देखी नहीं है बे सोने की चमच लेकर के प्रदा हुए है गरीबी क्या होते हैं उनको पता नहीं इसलिए वो गरीबी का टूरीजम करते हैं और पर क्या पढ़कर के सिक्र कर आते हैं फोटो फोटो निकाल देते हैं मुभधका उस गरीब का खा भी जाते हैं उसके बच्चे को गोद में ले लेते हैं फोटो निकाल देते हैं और साल भर दुनिया को फोटो दिखाते रहते हैं यह गरीब का मजाक उड़ा रेवागा होगा है और फिर क्या कहते हैं गरीबी परीबी कुछ होता नहीं है यह तो सिरफ मन की अवस्था होती है राहुल जी गरीबी क्या होती आपको पता कहां से चलेगा आप तो सोने की चमच लेकर के पैदा हुए हो आप प्रधान मंत्री के घर में पैदा हुए हो गरीबी क्या होती हमें मालू है ह्पाण हम गरीबी में जिनमें हैं हम कठीवी में पले हैं रेल के डिवेमें में चाई बेच्टेवेटेबेटेपे भ आ प्रात को चूला नहीν जलता था है तो नेंद नहीं आती पिरात कैसे कडती थी वह हमने बच्च्पन में देखा मां कितनी रोती थी यह मना पता आप हमें गरीबी सिखा रहे हो आप ही की बज़ा से मेरे देश के करोड़ों करोड़ों दो ताइम पूरा खाना नहीं मिलता है यह आपके बदोलत है और इसलिए भाईयों मैंनों मुझे गरीबों के लिए कुछ करना है मैंने गरीबी देखी है यह जीवन अगर गरीबों के काम आए तो मेरे जीवन में इससे बड़ा कोई काम नहीं हो सकता भाईयों बहनों मुझे अशिरवाद दीजिए मुझे अशिरवाद दीजिए भारती दंता पार्टी को अशिरवाद दीजिए सारे बिहार से भाजबा के सभी साथ यहों को विजई बिनाएं कमल को चिताइए पंखे को चिताइए जोपड़ी को चिताइए और सारी एक ताकतवर सरकार दिल्ली में बनाएए ताकि हम देश के विकास की दोर आगे बड़े इतने बड़ी संध्याम है पाएं में आपका आपाना वार्यो बार्ट माताइके! कर दो आपने शिरें हैं। अएलो हैं।